तो गाइस यह वाला वीडियो होने वाला मॉबोक्स एमिलेटर के ओपर वोव 64 को मैं explain करूंगा और मैं तुम लोग को बताऊंगा इसका advantage और disadvantage क्या है मतलब कि अगर तुम लोग को comparison भी करना है न कि हम लोग का जो पूराना वर्जन था मॉबोक्स एमिलेटर का वह वाला फास तो यह वाला फास्ट रहता है हम लोग को क्या यह यूज करना चाहिए अगर यूज करना चाहिए तो किस किस डिवाइस में सपॉर्ट रहता है तो मतलब कि मेरे को एक कमेंट आया तो मिलेकर बहाई एक बार ना वोव 64 को पूरा डिटेल्ट एक्जांपल के साथ इसको समझ जाकर दिखा दो मैं तुम लोग को एक्जांपल देने के खुशिश करता हूं कंपैरिजन भी करूंगा बीच में नाइन पॉइंट भी बताऊंगा कि भाई कौन सा वर्जन फास्ट है तुम लोग के लिए एडवांटेज डिस बता दूंगा मैं वोव 64 कौन कौन से डिवा वाइन जी कुस्तम 8.25 वला वरजन जो भी यहां पर लोग ने ग्रैन तिव्ट साफिक्स है यहां गया मैक्सीमम ग्राफिक्स है मतलब कि हम लोग ने जो तो एक एक्स्ट्रा होता है ग्राफिक्स पैच होता है यह एंबी टाप का वह हमने यहां पर इंस्टल कर रखा जिसे कि हम लोग का ग्रैंट्टिव टोटो फॉर बरना यह गाइस ब्लैक इन वाइट तो ऐसे में हम लोग को ओल्डर वर्जन वाइन के साथ लगभग लगभग यहां पर मैं तुम लोग को बता देता हूं तेरा एफप्स हम लोग को मिलें थाटीन एफप्स में हम लोग को हाँ अगर मैं ओल्डर वर्जन यूज करूंगा ग्रैंट्टिव टोटो फॉर का गाइस विदाउट ग्राफिक्स एन बी के साथ तो वहां पर हम लोग को 30 fps मिल है अभी देखो एक 11 fps समझ लोग 10 fps आ रहा है मतलब इतना इतना हम लोग को आही रहा है मैक्सिमम हम लोग 13 fps फिल भी मानी लेते हैं 8.25 वर्जन का अभी है अभी हम लोग 9.2 में इसको बेंचमार करते हैं ठीक है और मैं तुम लोग पूपाइस यहां पर डिवाइस रिक्व 15 fps है वाइन 9.2 में GTA 4 अपनों हाई और वही सेम तुसे हमने ग्राइं ट्रोटर फोर यहां पर भी रन कर रखा है डिफॉल्ट सेटिंग के साथ हाई ग्राफिक में तो जितना हम लोग को एफपेस मिल रहा ता वहाँ पे तेरा एफपेस मिल रहा ता यहां पर 17 fps मैं मान के च सपोर्टेड एडजन 2 में आगा एड़न 1 में यहीं तीनों में आगा लेकिन अभी हो गया है कि अभी हम लोग का ओल्ड डिवाइस में भी यह सपोर्ट है वोग 64 में हम लोग को परफॉर्मस बढ़िया मिल रहा है तो मतलब कि यहां पर गाइस डिसफिद्वांटेज को बत फर्स्ट इंस्टॉलेशन में रन होता है और सेखिंड इंस्टॉलेशन में वह कितना भी इंस्टॉल कर लो फिर वह रन ही होता फिर भी मोग समय लेटर अनिस्टॉल करके इंस्टॉल कर लो गेम फाइल तुम लोग को डिलीट मारना पड़ता है तब वह रन होगा ठीक है गेम हम लोग को इस्टेबल है लेकिन नया वला हम लोग को परफॉर्मेंस में है वाइन 9.3 दे सकते हो यहां पर गाइज मैं तुम लोग को बदा देता हूं उधर 17 fps हम लोग का 17 fps था हम लोग का अभी हम लोग का आएगा यहां पर 20 से 21 fps इसमें आ जाएगा लोग को 22 fps लास्ट गया और यह इनवी का ग्राफिक्स के साथ हम लोग को तुम लोग को दिखी रहा है वाइन 9.3 हम लोग का फास्ट है एस कंपेर टू लेगिन गाइज मैं तुम लोग को अल्रेडी बता दिया कि एडवांटेज क्या है एडवांटेज है कि हम लोग को और ड ग्राफिक्स के साथ अभी खेल सकते हैं वह भी हम लोग को बढ़िया चलता है 20 से लेकर 30 fps लो एंड डिवाइस में मिलेगा मतलब कि अगर तुम लोग मीडियम ले लोगे ग्राफिक्स अगर हटा लोगे तो तुम लोग को 40 fps हीजिली आर्चीव हो जाता है ग्राफिक्स के ह जानबुज के हाई रख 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 है ताकि यहां पर मैं तुम लोग को fps बेंचमार्ट टैस्ट यहां पर करवा सको होब जो वीडियो का समझ गया होगे वह 64 का एडवांटेज क्या है यहां पर ग्लिच भी है और यहां पर किसी किसी गेम का फिक्स भी है फॉर इसांपल मैं है को से केकिक्स यहां पर हम लोग को बलर देखने मिल जाएगा वाइंद वो 64 में हम लोगको fix और यह बलर हम लोग को ओल वर्जन में देखने मिले दाशिक तो वो हम लोग का लेटेस्ट वर्जन भी चला देता है यह वोव 64 वाइन 9.2 9.3 यह सब रन कर सकते हैं लेकिन यहां पर मैं तुम लोग को बता दिया ग्रीच भी है क्रेश भी है तो इसको अपडेट होने में या तो स्टेबल होने में हम लोग का टाइम लगए लगए करकर चानल कर देना सबस्क्राइब है वान आज़े मिलते हैं नाच वाले वोड़ देना